हेलो एवरीवन, ओके तो स्टार्ट करने वाले हैं आज का जो हमारा टॉपिक है मेंडलीफ की आवर्त सारणी। पहले वाले वीडियो में हमने देखा था न्यूलैंड्स का अष्टक नियम, उससे पहले देखा था डोबेराइनर का त्रिक नियम। तो आज हम देखने वाले हैं मेंडलीफ की आवर्त सारणी। मैं बता दूं सब की सब इतनी भी जो भी सारणी अभी तक देखी हमने आवर्त सारणी, जैसे कि डोबेराइनर का त्रिक नियम है, न्यूलैंड्स का अष्टक नियम है, और जो आज देखने वाले मेंडलीफ की आवर्त सारणी, ये सभी की सभी किस पर आधारित है? परमाणु द्रव्यमान पर आधारित है। ठीक है, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है वो किस पे आधारित है भाई? परमाणु भार पर आधारित है। किस पर आधारित है? परमाणु भार पर आधारित है। इसके अनुसार इन्होंने जो आवर्ती नियम दिया था वो क्या था? तत्वों के जो भौतिक है तथा रासायनिक गुणधर्म है उनके परमाणु द्रव्यमान या भार के आवर्ती फलन होते हैं। तो मेंडलीफ का आवर्ती नियम पूछा जाए तो उसका हमें क्या लिखना आंसर कि भौतिक जो भी तत्व है उनके भौतिक तथा रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु भार या परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं। और इन्होंने जो आवर्त सारणी दी थी उसमें नौ तो ऊर्ध्वाधर खाने थे, जो ऊर्ध्वाधर स्तंभ बोलते हैं उन्हें वर्ग नाम दिया गया। जो ऊर्ध्वाधर स्तंभ है उन्हें क्या नाम दिया गया? वर्ग नाम दिया गया। उनकी संख्या कितनी थी? नौ। और जो क्षैतिज पंक्तियाँ थी उनकी संख्या थी सात, यानी कि आवर्त की संख्या कितनी थी? सात थी। तो दूसरी बात, अब जो मेंडलीफ की आवर्त सारणी है उन्होंने कौन कौन सी इस सारणी के माध्यम से उपलब्धियां हासिल की उनके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। फिर इनकी कमियां देखेंगे कि ये फेल क्यों हुई। तो सबसे पहली इसकी जो उपलब्धि थी, सबसे बड़ी उपलब्धि थी, यह सबसे पहले सबसे ज़्यादा तत्वों को वर्गीकृत कर पाए और उनकी संख्या थी तिरसठ तत्वों को वर्गीकृत कर पाए। यह तत्वों का पहला व्यवस्थित वर्गीकरण था जिसमें प्रारंभ में तिरसठ तत्वों को वर्गीकृत किया गया। नेक्स्ट इसकी जो प्रमुख उपलब्धि है उसमें है कि कुछ तत्वों के परमाणु भार और संयोजकता में सुधार किए गए। कुछ परमाणु है, कुछ तत्व हैं, उनके परमाणु भार व संयोजकताओं में उन्होंने क्या किए? सुधार किए। उसके बाद में तीसरी प्रमुख उपलब्धि है इसकी, अज्ञात तत्वों के लिए रिक्त स्थान छोड़े गए। अज्ञात तत्वों के लिए क्या छोड़े गए? रिक्त स्थान, यानी उन्होंने भविष्यवाणी की कि भविष्य में ऐसे तत्व इस स्थान पर आएंगे। तो जो भविष्य में तत्व खोजे गए, जैसे कि स्कैंडियम की भविष्यवाणी की थी उन्होंने, गैलियम की भविष्यवाणी की थी, जर्मेनियम की भविष्यवाणी की थी, जो आगे इन फ्यूचर में इनको खोजा गया था। तो इस प्रकार से ये जो प्रमुख उपलब्धियां हैं मेंडलीफ की आवर्त सारणी की, ये हमारी बुक में तीन दे रखी है, तो तीनों हमें याद रखनी होगी। अब इसकी हम सीमाएं या जो कमियां हैं उसको देखते हैं कि कौन कौन सी सीमाएं थी जिसके कारण ये जो मेंडलीफ की आवर्त सारणी फेल हुई। तो सबसे बड़ी कमी इसकी थी, ये समस्थानिक की स्थिति को स्पष्ट नहीं कर पाए। समस्थानिक की स्थिति को स्पष्ट नहीं कर पाना इनका प्रमुख रीजन था, क्योंकि भाई ये परमाणु भार पर आधारित थी। जो न्यूले न्यूलैंड्स की अष्टक नियम है, डोबेराइनर का त्रिक नियम है। उसी प्रकार से मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है वो भी परमाणु भार पर आधारित थी, परमाणु भार के बढ़ते क्रम में थी, इसलिए ये समस्थानिकों की स्थिति स्पष्ट नहीं कर पाई। जैसे कि हम जानते हैं समस्थानिकों में क्या होता है कि परमाणु क्रमांक तो समान होता है लेकिन द्रव्यमान संख्या अलग अलग होते हैं। इस कारण से समस्थानिकों की स्थिति ये नहीं अलग अलग उनको स्पष्ट नहीं कर पाए, उनकी स्थिति स्पष्ट नहीं कर पाए। दूसरी इसकी प्रमुख कमी थी हाइड्रोजन का स्थान निश्चित नहीं होना। हाइड्रोजन का स्थान इन्होंने निश्चित नहीं किया कि ये धातु में आएगा या अधातु में आएगा, एस ब्लॉक में आएगा या क्रिया गैस वाले में आएगा। इन्होंने यह कोई इसकी बात नहीं कही कि यह हाइड्रोजन का स्थान कौन सा होगा। ठीक है, तो तीसरी जो लास्ट इसकी कमी है वो है कुछ तत्वों का परमाणु द्रव्यमान के अनुसार अनुचित क्रम था। इन्होंने जो प्रमुख आधार लिया था आवर्त सारणी का कि बढ़ते परमाणु क्रम के अनुसार तत्वों को व्यवस्थित किया जाएगा, लेकिन इन्होंने क्या किया, अपने ही नियम का उल्लंघन किया और कुछ जो परमाणु भार जिनका ज़्यादा था उन तत्वों को कम परमाणु भार वाले तत्वों से पहले रख दिया। इस प्रकार से यह आवर्त सारणी पूरी तरह से फेल हो गई। इस प्रकार से हमने जो आवर्त सारणी का इतिहास है, periodic history of periodic table, उसमें हमने क्या देखा था, सबसे पहले देखें हम कि जो डोबेराइनर का त्रिक नियम, उसके बाद में न्यूलैंड्स का अष्टक नियम और तीसरा देखा था मेंडलीफ की आवर्त सारणी। इन तीनों नियमों के पश्चात फेल होने के बाद में जो हमारा अब नियम आएगा वो है आधुनिक आवर्त सारणी का नियम। आधुनिक आवर्त सारणी को किसने दिया, हेनरी मोजले ने दिया था। उसके बारे में वो उसके कौन कौन से गुणधर्म है जो आज हम पढ़ते हैं उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय।